भक्तों, जय श्री राम। आपका हमारे Prabhu Darshan Kare चैनल में हार्दिक स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और हम किस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं। श्री Papankusha Ekadashi महत्व, Ashwin Maas के शुक्ल पक्ष की Ekadashi. युधिष्ठिर जी बोले, हे भगवान, Ashwin Maas के शुक्ल पक्ष की Ekadashi का नाम क्या है तथा उस व्रत के करने से कौन-कौन से फल मिलते हैं, यह सब कृपा पूर्वक आप मुझे बताइए। उस पर श्री कृष्ण भगवान जी बोले, हे राजन, Ashwin Maas के शुक्ल पक्ष की Ekadashi का नाम Papankusha Ekadashi है। इसके व्रत करने से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और करने वाला अक्षय पुण्य का भागी होता है। इस Ekadashi के दिन मनोवांछित फल की प्राप्ति के लिए श्री विष्णु भगवान की पूजा करनी चाहिए। इस पूजन के द्वारा मनुष्य को स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। जो मनुष्य कठिन तपस्याओं के द्वारा फल प्राप्ति करते हैं, वह फल इस Ekadashi के दिन क्षीर सागर में शेषनाग पर शयन करने वाले भगवान विष्णु को प्रणाम करने से मिल जाता है और मनुष्य को यम के दुख नहीं भोगने पड़ते हैं। जो विष्णु भक्त भगवान शिव जी की निंदा करते हैं अथवा जो शिव भक्त भगवान विष्णु की निंदा करते हैं, वह नर्क को जाते हैं। हजार अश्वमेघ यज्ञ और सौ राजसूय यज्ञ का फल इस Ekadashi के फल के सोलहवें हिस्से के बराबर भी नहीं होता है। अर्थात इस Ekadashi व्रत के समान संसार में कोई व्रत नहीं है। इस Ekadashi व्रत के समान विश्व में पवित्र तिथि नहीं है। जो मनुष्य Ekadashi व्रत नहीं करते हैं उन्हें पाप घेरे रहते हैं। यदि कोई मनुष्य किसी कारण के वश में होकर इस Ekadashi का उपवास भी करता है तो उसे यम दर्शन नहीं होते हैं। इस Ekadashi के व्रत से मनुष्य को स्वस्थ शरीर, सुंदर स्त्री तथा धन धान्य मिलता है और अंत में स्वर्ग की प्राप्ति होती है। जो मनुष्य इस Ekadashi के व्रत में रात्रि जागरण करते हैं उन्हें बिना किसी रोग के स्वर्ग मिलता है। जो मनुष्य इस Ekadashi का व्रत करते हैं उनके मातृ पक्ष के दस पुरुष, पितृ पक्ष के दस पुरुष और स्त्री पक्ष के दस पुरुष विष्णु का वेश धारण करके तथा सुंदर आभूषणों से युक्त होकर विष्णु लोक को चले जाते हैं। जो मनुष्य Ashwin Maas की शुक्ल पक्ष की Papankusha Ekadashi का विधि पूर्वक व्रत करते हैं उन्हें हरि लोक मिलता है। मनुष्य Ekadashi के दिन भूमि, गौ, अन्न, जल, वाहन, वस्त्र, छत्र आदि का दान करते हैं उन्हें यमराज के दर्शन नहीं मिलते हैं। दरिद्री मनुष्य को यथाशक्ति को दान देकर कुछ पन अवश्य ही पैदा करना चाहिए। जो मनुष्य ताला, बगीचा, धर्मशाला, प्याऊ, अन्य क्षेत्र आदि वनवास करते हैं उन्हें यम के दुख नहीं मिलते हैं। वह मनुष्य इस लोक में दीर्घायु वाले पुत्र तथा धन धान्य से पूर्ण होकर सुख भोगते हैं तथा अंत में स्वर्ग लोक को जाते हैं। हे राजन, इन सब का सारांश यह है कि जो मनुष्य धर्म करते हैं उन्हें सुख मिलता है और जो अधर्मी है उन्हें दुर्गति भोगनी पड़ती है।
तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। जी हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके।